इस मज़ेदार क्वेश्चन को देख लेते हैं। Question number four, question number four में हमसे क्या करेगा, कलर ले लेते हैं। देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, a train moves with a speed of 30 kilometre per hour in the first 15 minute. तो ट्रेन यहाँ से स्टार्ट हुई लेट अस सपोज, और ये चलना शुरू कर दी, 15 मिनट लग गए इसे चलते हुए, ये यहाँ पहुँच गई, ए से चली बी तक पहुँच गई, ठीक है भाई, सिंपल सा, ए से चली बी तक पहुँच गई, ठीक है। कितने, कितनी वेलोसिटी से लेट अस सपोज ये वी वन है और वी वन की वैल्यू कितनी है, 30 किलोमीटर पर आवर, ठीक है भाई। आगे कहते हैं, आगे क्या कह रहे हैं भाईजान, अब कह रहे हैं कि इन द फर्स्ट 15 मिनट, आगे कह रहा है with another speed of 40 kilometre per hour the next 15 minute तक ट्रेन अगले 15 मिनट तक मूव कर गई है, लेट अस सपोज ये सी तक पहुँच गई, यहाँ पर भी टाइम कितना लगा है, 15 मिनट। ऐसा करने पर उसने कितनी स्पीड गेन की थी, 40 kilometre per hour. Let us suppose कि ये we to है, तो आपके पास वी वन आ गया और आपके पास वी टू भी आ गया। आगे क्या कह रखा, आगे क्या रखा है, इन ला-, इन लास्ट 30 मिनट्स, तो यहाँ से यहाँ तक 30 मिनट तक ट्रेन चली है, और 30 मिनट तक चली है किस, किस वेलोसिटी फिर स्पीड से ये आ गई 60 से। तो लेट अस सपोज कि ये वी थ्री है और ये है 60 किलोमीटर पर आवर। चुटकियों में हो जाएगा और आपसे होना चाहिए भी। अगर आपने मेरी वीडियोस देखी हैं, पिछले न्यूमेरिकल देखे हैं, तो 101% आपसे ये क्वेश्चन होना चाहिए। और अगर आपसे नहीं हुआ तो इसका मतलब आपने इससे नहीं देखी मेरी वीडियो। देखो कैसे करते हैं इसको, इसको भी हम ट्रिक से कर देंगे। कैसे करेंगे भाई, हमसे कह रखा है कि ये 15 मिनट है और ये 15 मिनट है, तो भाई आप इन दोनों केस को ले लो तो टाइम सेम है। जब टाइम सेम होता है तो मुझे बताओ एवरेज वेलोसिटी का जो क्वेश्चन थे उसमें जब टाइम सेम होता है तब एवरेज वेलोसिटी क्या होती है, वो होती है V one plus V two upon two. जब टाइम सेम होता है तो आपने देख लिया 15 मिनट ये है, 15 मिनट ये है, तो ए से, ए से सी तक की, ए से सी तक की जर्नी में, ए से सी तक की जर्नी में जो एवरेज वेलोसिटी हो जाएगी, एवरेज स्पीड हो जाएगी V one plus V two upon two. तो लगाओ V one plus V two upon two, V one कितना 30, वी टू कितना 40, इसका आधा कर दो कितना हो जाएगा 70 का आधा, 35 किलोमीटर पर आवर। तो भाई ए से सी तक जो एवरेज स्पीड आई है वो आई है 35 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। अब एक नया केस ले लो कि बॉडी ए से सी तक पहुँची, फिर सी से डी तक पहुँची, क्योंकि ये तो आपने सॉल्व कर दिया। ए से कहाँ पहुँची बॉडी, ए से पहुँची सी तक, ए से सी तक पहुँची, फिर सी के बाद कहाँ पहुँची लास्ट, वो पहुँची डी तक। यहाँ भी देखो जब ए से सी तक पहुंचेगी तो 15 मिनट प्लस 15 मिनट कितने हो जाएँगे टोटल, 30 मिनट ये और अगले भी कितने हैं सी से डी तक, ये भी 30 मिनट है। ये वाली बात समझ में आ गई? हाँ बिल्कुल आपको आ गई। अब देखो यहाँ एवरेज वेलोसिटी जो है वो वेलोसिटी होगी, तो ये लेट अस सपोज कि ये वी डैश था, तो ये वी डैश की वैल्यू कितनी है आपके पास फिलहाल 35, और सी से डी तक, सी से डी तक वेलोसिटी कितनी दे रखी है वी थ्री, और वी थ्री की वैल्यू कितनी है आपके पास 60 किलोमीटर पर आवर। अब आपके पास टाइम सेम है, 30 मिनट ये है, 30 मिनट ये है, टाइम सेम है, तब average velocity V average, average velocity क्या हो जाता है, इन दोनों वेलोसिटी को जोड़ो और उनका कर दो हाफ, जब टाइम सेम होता तो 60 और 35 कितना हो गया 95 अपॉन 2, जब 95 का आधा करते तो ये हो जाता 47.5 किलोमीटर पर आवर। यहाँ से ये 5 थोड़ा टेढ़ा हो गया, ठीक है भाई, पॉइंट लगा दो और ये हो गया नाइन, 47.5। तो क्या ऐसा ही आंसर दे रखा था आपको? यस, 47.5 किलोमीटर पर आवर। इतनी आसानी से, इतने सरल मेथड से आपको भाई कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलेगा ये क्वेश्चन। बहुत लंबे चौड़े फॉर्मूलाज, बहुत लंबे चौड़े तरीके, और ये सिंपल हमने स्मार्टनेस से सॉल्व करके फेंक दिया क्वेश्चन विद इन 2 मिनट। ठीक है भाई, ऐसे ही आपको मज़ेदार <laughs> एमसीक्यू मिलेंगे, न्यूमेरिकल मिलेंगे, थियोरेटिकल क्वेश्चन मिलेंगे, बस मज़ा आता रहेगा, बस माइंड फ्री होकर देखते रहो। चलिए अगले क्वेश्चन में देखते हैं आपको।